नमस्कार दोस्तों, आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज का जो हमारा ये वीडियो है ये ऑटोमोबाइल सेक्टर से है। फॉसिल्स फ्यूल्स पर चलने वाले जो वाहन हैं वो सबसे ज़्यादा एयर और साउंड पोल्यूशन फैलाते हैं। पेट्रोल और डीजल काफ़ी महंगे भी है और इसके लिए हमें दूसरे देशों पर निर्भर होना पड़ रहा है। ये ज़रूर है कि हाल फिलहाल हमें भारत की सड़कों पर Electric Vehicles कम ही दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में ऑटोमोबाइल सेक्टर में काफ़ी परिवर्तन होने वाला है। भारत सरकार आगे के पाँच वर्ष में ऑटोमोबाइल सेक्टर को दुनिया के नंबर वन पर लाना चाहती है। आइए जानते हैं ऐसे ही व्हीकल्स के बारे में जो आने वाले समय में ऑटोमोबाइल सेक्टर में नई क्रांति लाएंगे। इसमें सबसे पहले लेते हैं हम Flexible fuel vehicle यानी एफ एफ वी। इसमें डुअल फ्यूल व्हीकल है ये, यानी इसमें दो फ्यूल का इस्तेमाल होता है और इसका जो इंटरनल कंबशन इंजन है उसको इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि ये दो फ्यूल को एक साथ काम में लेता है, यानी हम दोनों को मिक्स करके गाड़ी चला सकते हैं क्योंकि इसमें एक ही टैंक होता है। और गैसोलीन यानी पेट्रोल या डीजल के साथ साथ इथेनॉल या मिथेनॉल का इसमें उपयोग किया जाता है। और इथेनॉल जो है ये हमारे देश में ही बनता है, इसे हम गन्ने से बना सकते हैं और ये महत्वपूर्ण तत्व है जो वाहन को में इस्तेमाल होता है। ये एक प्रकार का अल्कोहल है और ये प्रदूषण भी कम, कम फैलाता है। हमारे यहाँ पर पंजाब और हरियाणा में चावल बहुत अधिक मात्रा में उगाया जाता है और जो किसान है उसको इससे फ़ायदा भी है क्योंकि चावल से भी हम इसका, इसको बना सकते हैं इथेनॉल को। और हमारे जो अन्नदाता है वह अन्नदाता के साथ साथ ऊर्जादाता भी बन जाएंगे और उसे इनसे आर्थिक लाभ भी होगा और हमें फ़ायदा ये है कि हमें दूसरे देशों पर निर्भर नहीं होना होगा। तो Flexible fuel vehicle को भारत सरकार हो सकता है 2023 या 25 तक भारत की सड़कों पर हमें Flexible fuel vehicle दिखाई दे, जैसे कि कनाडा, नॉर्थ अमेरिका और ब्राज़ील में दिखाई देते हैं। दूसरा जो व्हीकल है वो bio fuel vehicle है। इसमें दो प्रकार के सेपरेट टैंक्स होते हैं, यानी एक में आप पेट्रोल या डीजल रख सकते हैं और इसमें दूसरे में आप सीएनजी के द्वारा यानी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस का इस्तेमाल कर सकते हैं या लिक्विड पेट्रोलियम गैस का या हाइड्रोजन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इंजन इस तरीके से बनाए गए हैं कि एट ए टाइम एक ही फ्यूल को इस्तेमाल कर सकता है। फिर आते हैं हम Electric Vehicle पर, जिसका आजकल ज़्यादा हमें दिखाई दे रहा है ज़ोर कि भारत की सड़कों पर हमें अब ज़्यादा Electric Vehicles दिखाई देंगे। अब जानते हैं हम Electric Vehicles के बारे में। तो सबसे पहले है battery Electric Vehicles, यानी जो पूरी तरह से बैटरी से चलने वाली है, जिसे प्योर Electric Vehicles भी कहते हैं। इस व्हीकल में मोटर और बैटरी होती है, यहाँ पर इंजन और फ्यूल टैंक नहीं होता है जैसे कि बाकी केस में होता है, क्योंकि ये पूरी तरह से बैटरी और मोटर पर चलती है और इसे रोज़ चार्ज करना ज़रूरी है। इसे आप घर पर भी चार्ज कर सकते हैं और चार्जिंग स्टेशन पर भी। दूसरा जो हमारा है Electric Vehicle वो है hybrid Electric Vehicle. जैसे इसका नाम hybrid है, hybrid का मतलब होता है कि हम दो वैरायटी को मिला करके एक नई वैरायटी को बनाते हैं। जैसे कि दो वैरायटी के गेहूं को मिलाकर एक नई वैरायटी के गेहूं की फसल को उगाना। इसी के तरीके से दो अलग-अलग कार की जो वैरायटी है उनको एक ही कार में मिक्स कर देना, यानी उसको हाइब्रिड कर देना। इसमें है जो प्योर hybrid Electric Vehicle है उसमें Electric Vehicle के भी गुण है और आम जो साधारण कार है उसके भी गुण है, यानी ये मोटर और बैटरी से भी चलती है और साथ-साथ इसमें इंटरनल कंबशन इंजन भी है और फ्यूल टैंक भी है, यानी पेट्रोल और डीजल से भी ये चलती है। जो प्योर hybrid Electric Vehicle है इसको चार्ज करने की ज़रूरत नहीं होती, ये अपने आप चार्ज होते रहती है और जब इसका जो चा-, बैटरी ख़त्म हो जाती है तो ये अपने आप पेट्रोल या डीजल से चलती है। इसमें एक जो दूसरी वैरायटी है वो है plug in hybrid electric vehicle. Plug in hybrid electric vehicle में भी मोटर और बैटरी के साथ साथ इंजन और फ्यूल टैंक भी है, लेकिन इसे रोज़ चार्ज करना ज़रूरी है। फिर है solar electric vehicle, जो सौर ऊर्जा से चलने वाली Electric Vehicle है। हाल ही में ऑप्टेरा कंपनी ने इसे डिज़ाइन किया है और इसे अमेरिका की Electric Vehicle स्टार्टअप कंपनी ने लॉन्च किया है। ये टू सीटर है, इसमें दो लोग बैठ सकते हैं और इसके तीन व्हील है, दो व्हील्स आगे है और एक व्हील पीछे है। इसमें इसे चार्ज किया जा सकता है एक्सटर्नल चार्ज के द्वारा और इसमें सोलर एरे भी है जो बैटरी पैक को चार्ज करते रहते हैं। इसके रूफ में भी सोलर पैनल लगे हुए हैं और डैशबोर्ड में भी। Electric Vehicles को चार्ज करने की ज़रूरत होती है और इसके लिए EV stations बनाए गए हैं और इसमें AC और डीसी स्लो और फास्ट दोनों चार्ज होते हैं, जबकि क्विक और फास्ट DC charger समय कम लेता है और AC फास्ट और स्लो चार्जर समय ज़्यादा लेता है। AC फास्ट चार्जिंग सिक्स से सात घंटे का समय लेता है, AC स्लो चार्जिंग अठारह से बीस घंटे का समय लेती है और डीसी फास्ट चार्जिंग लगभग चालीस मिनट से लेकर एक घंटे का समय लेती है और डीसी अल्ट्रा रैपिड चार्जिंग जो है वो पंद्रह मिनट से लेके तीस मिनट का समय लेती है। जितनी भी Electric Vehicle ऑटोमेटिक जितनी भी Electric Vehicle है ये सारी ऑटोमेटिक कार होती है, इसमें क्लच नहीं होता है। इसमें ड्राइविंग मोड होता है, न्यूट्रल होता है, बैक और फॉरवर्ड होता है और बैटरी कितनी है क्या है ये सब डैशबोर्ड में अपने आप डिजिटल आ जाता है। परेशान होने की इसमें ज़रूरत नहीं होती। अगर मान लो आपकी बैटरी ख़त्म होने वाली है तो डैशबोर्ड में आ जाता है कि आपकी बैटरी कितनी है कितनी नहीं है, कब आपको उसको चार्ज करना है। इसी तरीके से जितनी भी Electric Vehicle है इन सब में लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि लिथियम आयन बैटरी जो है वो हायर एनर्जी डेंसिटी होती है, इसमें लॉन्गर लाइफ स्पैन होता है और हायर पावर डेंसिटी होती है। हाँ तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे Electric Vehicle की, क्योंकि ये नया है तो किसी भी नए परिवर्तन को अपनाने में समय लगता है, लेकिन एक बार जब हम इसमें ढल जाते हैं तो इतनी परेशानी नहीं होगी। खास करके हम जब देखते हैं कि इस व्हीकल से पर्यावरण को काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि ये धुआँ नहीं करती और आवाज़ भी नहीं करती, तो इससे न ही एयर पोल्यूशन होगा और न ही साउंड पोल्यूशन, और ये इको फ्रेंडली है।
हाँ, ये ज़रूर बात है कि इसको चार्ज करने में हमें थोड़ी सी परेशानी हो सकती है, क्योंकि फास्ट या क्विक चार्जिंग ज़्यादा हो सकता है, चार्जिंग स्टेशन में कम हो और समय ज़्यादा लगता है अगर हम इसे चार्ज करने बैठे। और घर पर चार्ज करने में उसे इसके लिए अलग से सॉकेट लगाना होगा और कई बार ऐसा होता है कि किसी के घर में अर्थिंग नहीं होती है तो उसे अर्थिंग भी करानी पड़ेगी और नए सॉकेट भी इसके लिए लगाने होंगे। पर यह ज़रूर है कि इससे हम पर्यावरण को फ़ायदा दे सकते हैं। ख़ास करके ये बिजली से चलती है तो यहाँ पर हम इसको सोलर से और विंड से भी चला सकते हैं, तो कार्बन एमिशंस कम होगा इसमें। हाल ही में Scotland के Glasgow शिखर सम्मेलन यानी COP 26 conference of party का आयोजन किया गया, जिसमें जलवायु से होने वाले खतरे की चर्चा की गई। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी ने Panchamrit की बात की है और ये पांच जो उन्होंने Panchamrit की बात की है उनमें है 2030 तक जो है हम नॉन फॉसिल एनर्जी कैपेसिटी को 500 गीगा वाट तक पहुंचाएंगे। साथ ही 2030 तक 50% जो एनर्जी है रिक्वायरमेंट वो रिन्यूएबल एनर्जी से हम पूरा करेंगे, यानी विंड, सोलर और हाइड्रो इलेक्ट्रिक से, और कोयले से जो बिजली की निर्भरता है उसको हम कम करेंगे। 2030 तक ही कुल जो प्रोजेक्ट है कार्बन एमिशन का उसमें 1 बिलियन टन को हम कम करेंगे और 2030 तक भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसमें कार्बन इंटेंसिटी को 45% से भी हम कम करेंगे और 2070 तक हम क्लाइमेट एक्शन को ज़ीरो तक के लक्ष्य तक पहुंचा देंगे। कार्बन उत्सर्जन सबसे ज़्यादा चीन में है, फिर यूनाइटेड स्टेट में और तीसरे नंबर पर भारत का नंबर आता है। इस कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए हमें ऑटोमोबाइल सेक्टर में होने वाले परिवर्तन को अपनाना होगा और जलवायु को सुरक्षित रखना होगा और इससे हमें जनता का पूरा सहयोग लेना होगा, तभी हम 2070 तक अपने लक्ष्य तक पहुंच पाएंगे। तो ये थी जानकारी Electric Vehicle से संबंधित। अगले वीडियो में हम नए विषय के साथ आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और अपने कमेंट्स कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। जय हिंद, जय भारत।